Hello everyone, good evening, welcome back to the channel. तो आज की जो वीडियो है वो पूरा एक दिन की नहीं है बल्कि 3 दिनों की है। 8, 9 और 10 आज सुबह तक की ये वीडियो है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कई बार ना घर के पर्सनल कामों में हम इतने उलझ जाते हैं ना कि फिर व्लॉगिंग का उतना कंटिन्यू नहीं हो पाता है, तो इसी वजह से ये व्लॉग थोड़ा सा लंबा कंटिन्यू हो गया। और सिद्ध का स्कूल था तो उसको हम स्कूल छोड़ के आ चुके हैं, उसका लंच वगैरह सब कुछ मैंने बना दिया था तो वो काम हो चुका है। उसके बाद आने के बाद जो हमारी चाय थोड़ी सी चलती है तो अभी चाय बना रही हूँ, साथ में ब्रेड गर्म करूँगी। अभी नहीं है ये, आपको एक जादू दिखाते हैं, देखिए
क्या है?
आपके काम की चीज़ की नहीं है, जादू है। दिखाइए, उंगली दिखाइए अपनी, इसमें उंगली डालिए,
<laughs> देखिए जादू।
देखा जादू,
क्या हुआ?
इसमें कि ज्वलता है ना,
देख ये
एक के बार में निकल गया।
छूट गया।
देखिए, ये है ना आता,
वाह, जितना चीज देखा उतना कम हो जाम ये है।
ये देखिए सर,
देखिए ना, ऐसे आदमी रगड़ते रह जाता है। देखिए
ये तो
अरे, कोई हार्ड केमिकल तो नहीं यूज होता है?
नहीं, मैं रोज यूज़ करती हूँ।
हमरा हाथ पर कथी करते जखन।
नहीं, वो कह रहे हार्ड केमिकल तो नहीं है, हार्ड केमिकल नहीं है, वही है,
ओ अच्छा,
है ना, मैजिक है ना।
ये है, ये आश्चर्य के बात भाई।
<laughs> ये देखो।
कभी देखबे देखो ना, ये सब चीज हम देखे थे कभी।
तो माँ ने ना ये वाला नेल पेंट जो रिमूवर पूरा बॉक्स आता है ना इस टाइप से, ये वाला माँ ने कभी नहीं देखा था, मुझे पता था, तो मैंने सोचा चलो आज उनको दिखाती हूँ, तो उनको बहुत अच्छा लगा ये। एक्चुअली गांव में जो नेल पेंट रिमूवर मिलते हैं उनका प्राइस तो अच्छा खासा होता है, मैंने भी वहाँ जाकर यूज़ किया है, लेकिन वो बिल्कुल ही ख़राब होते हैं। मतलब कई बार तो 15-15 मिनट लग जाता है, कॉटन से आप वाइप करते रहो लेकिन नेल पेंट आपका छूटता ही नहीं है। तो माँ जब यहाँ आती हैं या मैं जब वहाँ जाती हूँ तो मैं उनके लिए नेल पेंट रिमूवर ज़रूर लेकर जाती हूँ ताकि उनके पास, लेकिन ये चीज़ें इतना स्टॉकअप नहीं रह सकता ना कि 3-3 4-4 साल चलें। तो ये वाला मैंने दिखाया माँ को और ये वाला मैं उनको लेके दूँगी जब वो यहाँ से जाएंगी, क्योंकि इसमें तो चुटकियों में सेकंड्स में नेल पेंट निकल जाता है और उनको ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। Because वो क्या करती है ना, नेल पेंट छूटता नहीं है ना वहाँ के नेल पेंट रिमूवर से, तो वो ऊपर के ऊपर लगाती रहती है, लेयर्स बनाती रहती हैं, छुटाने का आलस हो जाता है उनको। तो इसीलिए ये वाला जो है मैं वो ख़रीद के दूँगी, इसीलिए मैंने माँ को आज दिखाया। वो बड़ी सरप्राइज़ हो गई कि अरे ऐसे सेकंड्स में कैसे निकल गया। उसके बाद जस्ट घर की जो क्लीनिंग है, डस्टिंग है, बेड बनाना है, ये सारा मैं कर दूँगी।
तो सुबह के बाद सीधा हम लोग मिल रहे हैं शाम को, और शाम के समय एक बहुत बढ़िया सा बिहारी स्नैक्स मैं बनाने वाली हूँ जो कि बहुत फेवरेट है बिहार के लोगों का, वो है चूरा। और चूरा आज ऐसे नहीं बन रहा है, इसके साथ में बन रहा है चोखा। चूरा चोखा बहुत मन से खाया जाता है और लगभग एवरी डे का स्नैक्स होता है इवनिंग में चाय के साथ। बिहार में लगभग सभी घरों में हमेशा ये बनता है। और वहाँ पे तो जो बाहर का भुना हुआ ड्राई एकदम रोस्ट किया हुआ चूरा है वो भी मिलता है, उसके तो क्या ही कहने, बहुत टेस्टी वो लगता है। तो फ़िलहाल तो मैं घर पे ही करने जा रही हूँ जो यहाँ मिलता है उसी से। और शाम को ढेर सारे कपड़े इकट्ठे हो गए थे हमारे, कई दिनों से, 2-3 दिन से हो रहे थे, तो उन सबको पहले फ़ोल्ड करके रखेंगे। और आलू ऑलरेडी मैं गरम मतलब बॉईल कर चुकी हूँ और पीनट भी रोस्ट कर चुकी हूँ, जस्ट मुझे चूरा फ्राई करना है। तो जब सब लोग एक साथ इकट्ठा होंगे, पापा भी घूमने गए हुए हैं, तो जैसे ही सब लोग एक साथ इकट्ठा होंगे तब मैं चूरा बना दूँगी फटाफट। तो चूरा बनाने के लिए बहुत ही इजी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। थोड़ा सा तेल हमें पैन के अंदर डालना है। इसके अंदर जो छोटे वाले राई के दाने होते हैं वो हमको ऐड करने हैं 1 चम्मच। थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी ऐड कर दिया, लेकिन उसको आप टोटली स्किप कर सकते हो, जनरली हल्दी नहीं डालते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो सूखा डायरेक्ट पोहा होता है ना, मतलब इसको धोना वगैरह कुछ नहीं है, वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे जब तक जो चूरा है वो बढ़िया से क्रिस्पी एकदम नमकीन की तरह नहीं हो जाता। साथ ही ऐड कर दिया है हमने इसके अंदर नमक, इसके अंदर चाट मसाला हो गया, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसको ऐसे ही बनाया सिर्फ नमक और हल्दी के साथ में। लास्ट पे मैंने इसके अंदर डाली है मूंगफली और बस अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि चूरा कितना अच्छा एकदम क्रिस्पी करारा हो गया है। और ये आटा है जो थोड़ी देर मतलब दोपहर तक लगभग बाहर रह गया था, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा फर्मेंटेशन जो है इसमें स्टार्ट हो गई थी, थोड़ी सी जाली जाली जैसे आने लगती है ना। तो ये आटा ख़राब नहीं हुआ है, लेकिन ये आटा अगर हम इसे रोटी बनाएंगे ना तो उतनी अच्छी टेस्टी रोटी नहीं बनेगी। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा सा टिप मैं आपको देना चाहूँगी, जब भी आपका आटा कभी ऐसे 1-2 घंटे के लिए बाहर रखा रह जाए और उसमें जालियाँ बनने लगें तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं पकौड़ी बनाने के लिए। ऐसा आटा जिसमें हल्की सी फर्मेंटेशन हो जाती है ना, वो बहुत ही अच्छे होते हैं पकौड़ी बनाने के लिए या फिर गुलगुले बनाने के लिए, यानी आप इसको नमकीन और मीठा दोनों तरीके से बना सकते हैं।
लेकिन क्योंकि आज हम अभी चूरा वगैरह खाने वाले हैं ना, तो उसके साथ में मैं मीठा नहीं बना रही हूँ। मैंने इसमें हरे धनिया के पत्ते ऐड कर दिए हैं और साथ में हरी मिर्च ऐड कर दी है, थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। और हाँ, मैं आपको स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूँगी कि आप इसके अंदर प्याज ज़रूर डालें। नवरात्रे चल रहे थे तो मैंने इसके अंदर प्याज का इस्तेमाल नहीं किया है। छोटे छोटे कटे हुए महीन प्याज बहुत टेस्टी लगने वाले इस रेसिपी के अंदर। और आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं यहाँ पे कैसी मैंने रखी है। और बस छोटी छोटी पकौड़ियाँ हम बना के तेल में डाल देंगे। ये आटे के पकौड़े हमारे बनके तैयार हैं। एक बार आप इसको ट्राई करके देखना, आपको सच में बहुत अच्छे लगने वाले हैं। और जो चोखा हम आलू का बनाने वाले हैं ना, उसके साथ भी ये बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। कितने अच्छे दिखने में लग रहे हैं और इतने अच्छे खाने में भी लगते हैं। और इससे ज़्यादा अच्छे लगेंगे अगर आप इनके गुलगुले बनाएंगे, मतलब इसका जो मीठा वर्जन है वो बनाएंगे। तो उसमें क्या होता है, बस आपको आटा फेंट करके और चीनी उसके अंदर ऐड करनी होती है, थोड़ा इलायची पाउडर भी चाहे तो डाल सकते हैं। तो ये है आज का हमारा बिहारी नाश्ता, चूरा और उसके ऊपर ये चोखा। चोखा बहुत सिंपल है। इसके अंदर जो लाल मिर्च होती है ना, उसको थोड़ा सा भून करके वो ऐड किया है, सूखी लाल मिर्च को, नमक ऐड किया और सरसों का तेल ऐड किया है। बस इसके अलावा चोखे में और कुछ भी नहीं है। अगर नवरात्रि नहीं होते तो हम इसके अंदर प्याज भी ऐड कर सकते थे। साथ ही हैं ये आटे के पकौड़े। तो ये था आज का हमारा इवनिंग का स्नैक्स, जो कि काफ़ी हैवी हो गया था, फिर किसी का खाना खाने का मन नहीं हुआ, तो जो लेफ़्ट ओवर थोड़ा सा था ना फूड, वही सब लोगों ने खा लिया था। इस तरीके से कुछ मैंने इसको प्रेजेंट किया है और एकदम देसी स्टाइल में है। अगर आप लोगों ने ट्राई नहीं किया है ना इसका चूरा का भूजा और साथ में आलू का चोखा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और बस ये खाना वाना खाने के बाद फिर रात का भी खाना जो लेफ़्ट ओवर जो था वही हमने खाया। और उसके बाद यहाँ पे देखिए माँ पापा की तैयारी हो गई है। माँ पापा जा रहे हैं हरिद्वार के लिए। सैटरडे फ्राइडे की नाइट ही निकल गए थे वो लोग।
भगवान जी को प्रणाम कर लीजिए। पापा मास्क,
हम तो प्रणाम करके आए हैं ना।
हाँ मास्क पहन लीजिए।
बाय बापू।
ठीक रहो,
खूब बढ़िया से घूमिएगा, प्रसाद लेके आइएगा।
10 रुपए।
<laughs> ठीक है माँ, <laughs> प्रसाद लेके आइएगा।
ठीक ठीक से रहिए, सब बंद करिए, ठीक से रहिए,
हाँ आ गई कैब, कैब आ गई है, पापा निकल गए।
ठीक से रहिए, गैस बंद करिए।
हाँ हाँ माँ, आप चिंता मत कीजिए, आप लोग ध्यान से जाइए बस।
बाय पापा।
बाय बाय। आप अपना फोन ले लिए? अरे फोन ले लो हमारा।
हम अपन छोड़ दै छी, कहाँ रोडे चलिए। ठीक है,
हाँ बढ़िया से जाइए माँ। ठीक है पापा,
पन्नी ऊपर छोड़ दे पन्नी।
ओके ओके।
ए दादाजी ये
मंदिर में प्रणाम कर लेना। तो अभी टाइम हो गया है 11 बज रहा है और पापा मम्मी और हस्बैंड अभी निकले हैं। वो लोग जा रहे हैं घूमने के लिए, फिर से तीर्थ स्थान पे ही जा रहे हैं। तो रात का ही प्रोग्राम बना क्योंकि हस्बैंड को ज़्यादा छुट्टी नहीं है ना, तो आज जाएंगे तो फिर कल पूरा दिन और परसों पूरा दिन। कल का उन्होंने ऑफ़ लिया है, सैटरडे भी ऑफ़ नहीं होता तो कल का ऑफ़ लिया है, और फिर कल पूरा दिन, परसों पूरा दिन, परसों शाम को वो लोग आ जाएंगे। तो अभी हम लोग हैं अपनी बालकनी में और देख रहे हैं जाते हुए। <laughs>
बहुत ध्यान से यार, मुझे बहुत डर लगता।
ये देखो नीचे नीचे देखो, बाय कर लो।
बाय दादाजी,
और पापा माँ ये गाड़ी है, ये बैठ गए।
बाय पापा,
तो इस बार कई जगह का प्लान था माँ पापा का कि वो लोग घूमेंगे, तो वृंदावन से तो हो आए, अब जा रहे हैं हरिद्वार। हस्बैंड भी जा रहे हैं साथ में और बड़े भैया जो है वो जा रहे हैं, मतलब चारों लोग जा रहे हैं, माँ पापा और दोनों भाई साथ में जा रहे हैं। तो ये इनकी सवारी निकल चुकी है, अभी बज रहे हैं रात के 11।
बाय बाय दादाजी, हैप्पी एंड सेफ जर्नी बोलो।
बाय बाय दादा दादी पापा, have a safe journey.
ये है अगली सुबह। तो कल रात को सारी पैकिंग वगैरह करने में ना काफ़ी कुछ इधर उधर हो गया था, तो वो सारी मैंने क्लीनिंग की है। सुबह उठ के देख रहे हैं आप, तेल रखा हुआ है, मैंने बालों में तेल लगाया because आज अष्टमी है, मेरा फास्ट है, तो बालों से नहाना ही था, तो मैंने सोचा चलो तेल लगा लेते हैं अच्छे से। और सिद्धार्थ अपना सुबह जब भी उठता है थोड़ी इधर उधर घर में वॉक करता है, वो कर रहा है, और हम लोग दोनों अकेले थे आज, बस आराम आराम से धीरे धीरे अपना काम निपटा रहे हैं।
जब भी कहीं बाहर जाते हैं ना तो दवाइयाँ कुछ रखनी पड़ती हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी दवाइयाँ फैली पड़ी हैं, क्योंकि इनमें से कट कर कर के दवाइयाँ लेकर गए हैं। और जो नॉर्मल दवाइयाँ होती हैं लाइक सर दर्द की हो गई, बॉडी पेन की हो गई, फीवर की हो गई, वो तो रखनी ही चाहिए। इसके अलावा पापा माँ ऐसे भी उनकी रेगुलर मेडिसिन्स चलती हैं, तो वो सारी पैकिंग करी। तो यहाँ पे काफ़ी जो डाइनिंग टेबल है थोड़ा सा गंदा हो गया था, इसको क्लीन किया है। और घर की क्लीनिंग भी आज मैंने खुद ही की है क्योंकि पूनम आज नहीं आई थी।
टाइम 12 से ऊपर हो गया है और आज ना पूनम आई नहीं एक्चुअली ना, तो मेरा काम थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो इसीलिए सारा काम वगैरह करके नहा के पूजा करके अभी अपने लिए मैंने चाय बनाई है और साथ में ये फास्ट वाले चिप्स। तो दिन में मैं यही खा लेती हूँ। फिर कुकिंग जो है कुछ भी जैसे खाना है, आलू साबूदाना समथिंग कुछ भी, तो वो सारी चीज़ें फिर मैं शाम को ही बनाती हूँ, डिनर में ही बनाऊँगी। आज सुबह से उठ के ना इतना ज़्यादा मुझे बॉडी पेन हो रहा है ना, मैं बता नहीं सकती। एक्चुअली पता है थोड़ी धूप मुझे लगता है मुझे लग गई है बाहर, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा होने लगी है। एकदम खड़ी धूप में जब सिद्धार्थ की छुट्टी होती है उस टाइम बहुत खड़ी धूप होती है। उस टाइम जिस दिन मैं एक दिन से गई उस दिन से मुझे हाथ पैर में दर्द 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 सा फील हो रहा है। तो अभी मेरा ना इतना भर के कप चाय पीने का मन हो रहा था कि मैंने कुछ ज़्यादा ही बना ली। इमेजिन कीजिए इतनी सारी चाय कि मुझे कोई कप नहीं मिला तो मैंने मग में लिया है, इतने बड़े मग में, और काफ़ी मीठी करके अच्छी शुगर डाल के मैंने बनाई है। और उसके साथ में ये चिप्स मैं खाऊंगी। और फिर चलिए मिलते हैं। पापा माँ वहाँ पहुँच चुके हैं, सुबह ही पहुँच गए थे, अर्ली मॉर्निंग ही। मैंने सुबह सुबह उठ के 6 बजे एक बार कॉल किया था तो वो लोग पहुँच चुके थे। Then 8 8:30 बजे के आसपास उन्होंने ब्रेकफास्ट वगैरह किया है वहाँ पे। और अभी मुझे नहीं पता, अभी मैं फ़ोन जान के नहीं कर रही हूँ क्योंकि रात भर उन्होंने ट्रैवल किया है तो जगे रहे हैं। तो अभी तो प्लान यही था कि वो लोग सोएंगे थोड़ी देर, फिर शाम से वो लोग फिर अपना घूमना फिरना स्टार्ट करेंगे। तो मैं अभी फ़ोन नहीं कर रही हूँ कि अगर आराम कर रहे हूँ, सो रहे हूँ तो डिस्टर्बेंस ना हो किसी को भी। तो चलिए मैं चाय पी लेती हूँ, फिर मिलते हैं बाद में थोड़ी देर में।
और पूरा दिन ये चाय और मेरा यही खा के निकल गया। उसके बाद शाम को शाम की चाय बन रही है, साथ ही मैंने आलू उबलने चढ़ाए हैं और ये मैंने साबूदाना भिगो दिया था, तो इसकी सिंपल सी खिचड़ी मैं बनाने वाली हूँ और दही के साथ खा लूँगी बस, और कुछ नहीं बना रही हूँ। जैसे मैंने बताया ना, बॉडी पेन मेरा दिन भर ही मुझे रहा है और उतना ज़्यादा मैं अच्छा एक्टिव फील नहीं कर रही थी आज, तो फिर मैंने बहुत ज़्यादा कुछ रेसिपीज़ शेयर करने का आप लोगों से नहीं सोचा। दिमाग में तो था कि नई रेसिपीज़ मैं व्रत की शेयर करूं, बट फिर उतना हिम्मत नहीं हुई, तो मैंने सिर्फ अपने लिए साबूदाना खिचड़ी बना ली थी और बस वही। तो अभी 4:30 बज रहा है, अभी से मैंने स्टार्ट कर दिया, जल्दी बना लूँगी because Siddharth शाम को नीचे जाता है खेलने के लिए, उसको लेकर जाना होगा मुझे।
एक तरफ चाय चढ़ी है अभी शाम की, एक तरफ मैंने आलू चढ़ा दिए हैं उबलने के लिए और एक तरफ मैं यहाँ पे पीनट्स को रोस्ट कर रही हूँ। तो ये नीचे जाना है इसको साइकिलिंग के लिए, तो मैं लेकर जाऊँगी, इसीलिए फटाफट खाना बना के रख देती हूँ ताकि वापस आने की ना उतनी हड़बड़ी नहीं रहे।
तो मेरा और सिद्धार्थ दोनों का डिनर यही हो गया था, साबूदाना खिचड़ी जो मैंने दही के साथ खाई थी, उसने बस ऐसे ही खा ली थी। और फिर लेट नाइट में उसको भूख लगी थी तो मैंने उसके लिए सैंडविच बना दिया था, because पापा माँ सेम डे ही वापस आ गए, मतलब फ्राइडे नाइट को निकले और सैटरडे नाइट को ही वो लोग वापस आ गए थे 1:30 बजे के आसपास। पापा का रुकने का वहाँ नहीं था कि मैं रुकूंगा नहीं, हमने सारा कुछ घूम लिया तो अब चलते हैं। तो पूरा दिन घूमने के बाद रात को कैब करके वो लोग आ गए थे। और ये है आज सुबह का, सुबह से उठ के तो मैंने कुछ शूट नहीं किया because पूरा घर क्लीन करना था मुझे, पूनम आज भी नहीं आई, तो क्लीनिंग करके, किचन क्लीन करके, बर्तन करके, सब कुछ करने के बाद फिर मैंने नहाया है। और आज मैं थोड़ा सा अच्छे से रेडी हुई हूँ because माँ पापा भी हैं यहाँ पे, ऐसे तो हम लोग सूट वूट भी पहन लेते हैं, लेकिन मैंने सोचा चलो सब लोग हैं तो मैं अच्छे से रेडी होती हूँ साड़ी वगैरह पहन के। सब कुछ तैयार होने के बाद मैं अभी आई हूँ प्रसाद बनाऊँगी और उसके बाद फिर मैं प्रसाद के साथ में पूजा करूँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे चने चढ़ा दूँगी जो रात ही मैंने भिगो करके रख दिए थे, और जो सूजी है उसको भूनना है और then इसमें तड़का लगेगा चने में और पूरी बनेगी। और ये वाली साड़ी माँ के लिए ऑनलाइन मैंने ऑर्डर करी थी, उनको कलर इसका बहुत पसंद आया है, लाइट कलर ऐसा उनको अच्छा लगता है। आज पहली दफ़ा पहना है तो कॉटन की है ना, तो थोड़ा टाइट टाइट हो रखी है, लेकिन आज हम सब लोग तैयार हो रहे थे, मैंने कहा माँ आज ही पहन लो आप। तो ये वाली साड़ी, इसका हॉल मैं जल्दी ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और भी कई चीज़ें मैंने ऑर्डर करी हैं तो आगे मैं वीडियोस में शेयर करूँगी।
तो प्रसाद हमारा लगभग बनके तैयार हो गया। इसमें जो पानी पानी दिख रहा है चने में, उसको मैं थोड़ा सुखाऊंगी, गैस पे भी रख के रखूँगी इसको। और पूरी और हलवा सब कुछ बन चुका है। तो अभी आई हूँ मैं पूजा करने के लिए, भगवान को प्रसाद अर्पण करूँगी। उसके बाद मैं नीचे जाऊँगी मंदिर में। मंदिर में मैं केला और जो भी प्रसाद है वहाँ पे अर्पण कर देती हूँ। उसके बाद जो मुझे जहाँ प्रसाद जिनको देना है उन्हें दूँगी और फिर हम लोग सब प्रसाद एक साथ बैठ के खाएंगे। अपने घर की पूजा हो गई, मंदिर में भी मैं प्रसाद जो चढ़ाती हूँ चढ़ा के आ गई हूँ और उसके बाद जिनको देना था उनको भी दे दिया। उसके बाद फिर हम लोग प्रसाद यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं। और ये जो प्रसाद बनता है ना, प्रसाद के नाम पे आप कुछ भी चीज़ बना लो, उसका जो स्वाद होता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट होते हैं, कोई लहसुन प्याज नहीं होता है, लेकिन इतना अच्छा स्वाद आता है ना कि मन तृप्त हो जाता है बिल्कुल खा के। सब कुछ ही बहुत अच्छा बना था, प्रसाद था क्योंकि। तो अभी हम लोग प्रसाद खाएंगे, उसके बाद प्रॉपर फिर से मैं पूरी तलूँगी क्योंकि प्रसाद के भर की बनाई थी मैंने। और उसके बाद फिर हम प्रॉपर अपना मील जो है वो इंजॉय करेंगे। तो चलिए आज की यही थी बस वीडियो। होपफुली आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो थम्स अप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.